हेलो बच्चो कैसे हैं आप आशा करती हूँ सब स्वस्तोर खुश होंगे तो बच्चो लास्ट वीडियो में हमने एबेकस को रीड करना सिखा था उसी को ही कंटिन्यू करते हुए उसमें मैं आपको एक नई चीज और सिखाऊंगी और हम अब एबेकस में बीट्स को रीप्र न सिखेंगी ठीक है तो बच्चो शुरू करते हैं हम देखिए यहाँ पर हमें दिया गया है कि लिखी संख्चाओं के अनुसार गिं तारे में गोलियां या मन के बनाओ अब हमें संख्चाएं निचे दी गई है मतलब नंबर हमें निचे दे दिया गया है और उसको हमने र गिन्तारे को क्या अबिकस में हम क्या करेंगे बीड को प्रेजेंट करना सीखेंगे ठीक है तो बच्छों सबसे पहले इसमें आपको जो एक नई चीज दिखेंगी न वो आपको क्या मिल रही है जीरो तो क्या आप जानते हैं जीरो क्या होता है मैच में हमने काउंटिंग मतलब कुछ भी नहीं अब माल लीजिए आपके पास पांच चोकलेट हैं और आपने पांचो की पांचो चोकलेट खा ली तो अब बताईए आपके पास क्या कितनी चोकलेट बच गई है कुछ भी नहीं बचाना तो अब कुछ भी नहीं को हम कैसे दिखाएं तो इसके लिए maths में हमने क्या बनाई 0, मतलब जब कुछ भी नहीं रहता, तो उसके लिए हम 0 लगा देते हैं, ठीक है अब देखिए, यहाँ पर आपके पास beats हैं कितने 9, लेकिन यहाँ पर 0 मैंने लिख दिया, तो इसका मतलब आपके पास कोई beats है यह नहीं जब है ही नहीं, तो उसके लिए हम लगा देंगे 0 या सुन्य, ठीक है अच्छा लगा ना, 0 से मिलके यहाँ पर कितना मजा रहा है, हमें कोई कुछ करना भी नहीं पड़ेगा, और 0 तो represent भी हो जाएगी, तो सबसे पहले हम इनके लिख लेते, houses ठीक है, यह इकाई के घर इकाई के घर को हम इंग्लिश में क्या कहेंगे once place, क्या कहेंगे once, फिर यह दहाई दहाई को हम क्या कहेंगे tenth place, फिर आएगा hundred place इसके बाद आएगा thousand का place, ठीक है हिंदी में भी देख लेते हम इकाई, फिर दहाई, फिर सैंकड़ा और लास्ट में हजार ठीक है? अब देखिए इकाई में हमने दिखाने है कितने बेड्स? 9 यह देखिए हमारे पास 9 के 9 यहाँ पर हमने represent कर रखे हैं फिर हमारे पास है दहाई, दहाई में है हमारे पास 0, 0 means कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं मतलब उसको हमने blank छोड़ देना है खाली छोड़ देना है कोई weights हमें डालना ही नहीं है इसके बाद हमारे पास क्या आया hundred hundred के हमारे पास कितने beats है seven तो यहाँ पे देखो seven already represent कर रख है फिर हमारे पास आया number 1000 1000 में हमारे पास है पांच गोलिया और इन पांचों गोलियों को हमने यहाँ पे represent कर दिया अब इस number को हम read करें हमने ध्यान रखना है कि जो इकाई और दहाई मतलब ones और tens है वो best friend और हमेशा साथ पढ़े जाते हैं और साथ ही रहते हैं hundred यानि कि सैंकड़ा अलग और thousand मतलब की हजार आपका अलग से बोला जाएगा तो पढ़ते हैं इसको हम five thousand seven hundred nine अब देखिए zero है zero तो कुछ बोला ही नहीं जाएगा ना तो सीधा ही seven hundred nine हो गया हिंदी में पढ़ लेते हैं पांच हजार साथ सो no ठीक है zero वला हमने खाली छोड़ना है तो उसकी कोई बात ही नहीं होगी ठीक है zero nine भी nine ही पढ़ा जाता है अब देखिए यहाँ पे फिर से हम फटा फट इनके house लिख लेते हैं once tens hundred thousand अब देखिए हमारे पास इकाई में मतलब की once में कितने हमें मन के दिखाने है छे छे के लिए हम ड्रो करेंगे एक दो तीन चार पांच और यह पूरे छे मताया ना ड्रो करने में हमें अब देखिए next हमारे पास है दहाई यानि की tens tens के निचे हमें कितना नमबर दिया हुए seven तो यहाँ पे हमें कितने beats बनाने है seven one two three four five six seven next में हमें कितने बनाने है अरे hundred में हमें बनाने है eight यानि की eight one two three four five six seven eight next हजार में यानि की thousand में हमें कितने beats बनाने है nine फटाफट बनाते है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 देखिए आपने यह ध्यान रखना है कि इनका size लगबग same हो ताकि इनका height का जो difference है कम ज़्यादा का वो हमें ideas के ठीक है तो इसको हम कैसे read करेंगे ये दोनो best friend और ये भी अलग और ये भी अलग ये किसका house है thousand का 9,876 हिंदी में पढ़ेंगे 9,886 अब यहाँ पे हमारे पास 1 यानि की once के place पे क्या number है 5 तो हमें यहाँ पे कितने words दिखाने है 5 1, 2, 3, 4, 5 अब देखिए दाहाई यानि की tense के place पे कितना number है 0 means सुन्य सुन्य यानि की कुछ भी नहीं तो कुछ भी नहीं को हमने छोड़ दिया खाली blank रहेगा ये आपका ठीक है next देखिए सैंकडा सैंकडे के पास कितना number है फिर से 0 यानि की सुन्य सुन्य मतलब कुछ भी नहीं तो खाली का खाली ही रहेगा next देखिए आपके पास क्या है number हंजी 9 तो अब हमें कितने bits दिखाने है 9 और 9 किसके है ये 1000 के पास मतलब की 1000 के पास तो दिखाते हैं चलो हम अपने bits 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो देखिए अब इसको कैसे रीड करेंगे हमारे पास 1000 का क्या है 9 सैंकडे का कुछ भी नहीं दहाई के पास भी कुछ भी नहीं इकाई के पास 5 तो इसको हम पढ़ेंगे 9,000 5 क्या पढ़ेंगे 9,005 जब सैंकडे और दहाई का हमारे पास है ही नहीं कुछ तो उनकी हम कोई बात नहीं करेंगे ठीक है जिस भी नंबर के पास कुछ नहीं होता उसका कोई discussion नहीं होता है ठीक है तो इसको सीधा पढ़ेंगे 9000 जंप करके सीधा पहुंच जाएंगे हम 5 पे इकाई इकाई को बोलते हैं once tens hundred thousand लिख दिया हमने अब देखेए 1 के पास क्या है मतलब once के पास jiro zero है तो हमें कुछ दिखाना ही नहीं फिर दहाई दहाई मतलब tens tens के पास कितना नंबर है फिर से zero मतलब कुछ भी नहीं दिखाना फिर आगया हमारे पास सैंकडा यानि की हंडर के पास क्या नंबर है जीरो अगे सिरो मतलब कुछ भी नहीं फिर आ गया हजार मतलब 10.000 के पास कितना नंबर है यहां-ट तो हम यहाँ पे वन-बीट दिखाएंगे और इस टाइप से इसको अब हम read करके देखेंगे तो क्या बनेगा हमारा पहले हम English में read कर लेते हैं 1000 अब जब बाकी किसी के पास कुछ है यह नहीं तो उनकी कोई बात नहीं होगी ठीक है तो यह simply पढ़ा जाएगा आपका 1000 यानि की 1000 अब next हमारे पास एकाई ones, tens, hundred इकाई का हमारे पास कितना नमबर है one, तो हमने कितना बीट दिखाया one अब देखिए next है क्या दहाई, मतलब tens tens के पास है zero zero मतलब nothing कुछ भी नहीं न तो इसको हमने छोड़ दिया blank सैंकडा मतलब hundred hundred के पास कितना नमबर है six तो हमें कितने बीट दिखाने पड़ेंगे six अब next आगया 1000 यानि की thousand thousand के पास कितना नमबर है four तो हमें कितने बीट दिखाने पड़ेंगे four one two three four अब देखिए इसको हम कैसे read करेंगे मैंने आपको बताया था न इन दोनों को एक साथ पढ़ना है यह best friend है इसको अकेले और इसको भी अकेले तो पढ़ते हैं four thousand six hundred one यह अब इसको हिंदी में पढ़ लेते हैं चार हजार छैसो एक तो बच्चो आज हमने गिन तारे पे संख्याओं को तर्शाना सीखा मोतियों की सहायता से जब भी आपको एबेकस मिले तो आप अपनी मन पसंद संख्याएं उस पर जरूर बना कर देखना ठीक है बच्चो